नमस्कार, आपका एक बार फिर स्वागत है कार्यक्रम अंतरात्मा एक दिव्य शक्ति में। इस प्रोग्राम के जरिए अभी तक हमने सीखा कि हम अपनी अंतरात्मा को कितना पावरफुल बना सकते हैं और उससे कैसे कैसे हम अपनी ब्रेन की प्रोग्रामिंग कर सक, कर सकते हैं, कैसे गोल अचीव कर सकते हैं। आज हम दोबारा चर्चा करेंगे Jagmohan Sachdeva जी से, जो हमारे बीच फिर मौजूद हैं इस टॉपिक पर चर्चा करने के लिए। आइए उनका पहले स्वागत करते हैं स्टूडियो में। जगमोहन जी नमस्कार, आपका स्वागत है स्टूडियो में।
नमस्कार जी।
जगमोहन जी, जैसे हम एक बात करते हैं, प्रोग्राम का नाम ही है अंतरात्मा एक दिव्य शक्ति। इसको हम दिव्य शक्ति क्यों कहते हैं, क्या कारण है इसके पीछे कि इसे हम दिव्य शक्ति मानते हैं?
देखिए, पहले भी मैं आपको पिछले एपिसोड्स में भी बता चुका हूँ कि अंतर आत्मा ही एक ऐसा जरिया है जो आपको आपके परमात्मा से, जिस भी रूप में आप मानते हैं, उसके दर्शन करा सकती है और उसे प्राप्त करवा सकती है।
जी।
ठीक है, दूसरे एक बड़ा छोटा सा एग्जाम्पल है ये जो Kiran Sachdeva जी, ये इस क्रिया को परफॉर्म किया जा रहा है आपके सामने।
जी। जी, जी।
जैसे ही मैं तीन कहूँगा, आप ध्यान की सबसे ज़्यादा गहरी अवस्था में पहुँच चुके होंगे। और तीन, अब आपका शरीर तथा मन पूरी तरह से रिलैक्स्ड हो चुका है। अब एक आयरन रॉड, एक आयरन रॉड आपके क्राउन चक्र से धीरे धीरे नीचे आपके पैरों की तरफ जा रही है। एक आयरन रॉड आपके क्राउन चक्र से होते हुए धीरे धीरे पैरों की तरफ जा रही है। जहाँ जहाँ से होकर वो आयरन रॉड जा रही है, आपका शरीर बिल्कुल स्ट्रॉन्ग, रिजिड और फर्म होता जा रहा है। वो इतना स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है कि उस पर जितना मर्जी वजन डाल दिया जाए वो बेंड नहीं हो सकता। Iron rod is moving down, covering your upper back, making your upper back very much strong, rigid and firm. Strong like an iron rod which will never bend. Any amount of pressure can be applied on it. Upper back and lower back steel rod की तरह स्ट्रॉन्ग, फर्म, रिजिड हो चुकी है। उस पर जितना मर्जी प्रेशर डाल दिया जाए वो बेंड नहीं होगी।
Iron rod is still moving down, is covering your legs. आपके थाई एरिया को कवर कर रही है। They're just acting like an iron rod which will never bend. Any amount of pressure can be applied. आपकी पूरी की पूरी बॉडी एक steel रॉड की तरह स्ट्रॉन्ग, रिजिड, फर्म हो गई है। उस पर जितना मर्जी प्रेशर डाल दिया जाए वो बेंड नहीं होगी। मेरे तीन तक गिनने पर आपकी पूरी की पूरी बॉडी एकदम steel रॉड की तरह बन जाएगी। एक is getting stronger and stronger, more and more stronger. Two, and it's three. Now your entire body is acting like an iron rod. आपको ये स्ट्रिक्ट कमांड है to remain straight and act like an iron rod. Any amount of pressure can be applied on you, you'll never bend. ये एक steel rod, steel body experience है। इसमें देखिए सिर्फ एक पर्सन की सबकॉन्शियस माइंड पे जाकर, यानी उस डीप hypnotic स्टेट या meditative state में जाकर उसकी प्रोग्रामिंग की जा रही है कि उसकी बॉडी steel जैसी स्ट्रांग हो गई। अब देखने में ये पतले से हैं, लेकिन देखिए जैसे ही हमने इनको steel रॉड एक्सपीरियंस करवाया, उसके बाद हमने स्टूल भी खींच लिया इनके नीचे से। इतने हैवी लेडी भी उनके ऊपर बैठे, इनका मतलब 84 केजी वेट है, तो उसको भी इन्होंने टॉलरेट कर दिया। लेकिन अगर आप इस क्रिया के बिना इतने पतले से इंसान को ऐसे करके बिठाएंगे, उनके नीचे स्टूल खींचेंगे, तो वो वैसे ही गिर जाएंगे, किसी को ऊपर बिठाने की ज़रूरत भी नहीं है।
I am Kiran Sachdeva. मैं अ, अ, यहाँ पे केयर एंड क्योर में अपने हस्बैंड के साथ वर्क करती हूँ। हिप्नोसिस के कोर्सेज वगैरह हम करवाते हैं। ये जो एक्सरसाइज आपको दिखाई गई उसको दिखाने का पर्पस यही था कि ये सारी माइंड गेम होती है, सारी की सारी पावर हमारे माइंड में है। हमें अ, किसी भी चीज़ को देख के डरना नहीं चाहिए, हमें कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। इस थेरेपी को आप सीख के अपनी लाइफ में कुछ भी पाना चाहते हैं, कोई भी गोल है, कोई भी अचीवमेंट्स आप अ, लेना चाहते हैं, वो आप इस थेरेपी से ले सकते हैं। इस थेरेपी को सीखिए, इस, इस चीज़ को समझिए, क्योंकि अ, हमारे माइंड में ही रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, हम अपने आप को पहले ही रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं कुछ भी करने से पहले। तो अ, हमें अपने आप पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए। हम अपने नेगेटिव थॉट्स हम अपने आप अट्रैक्ट करते हैं। हमें कॉन्फिडेंस रहना चाहिए, हमें अ, हमेशा यही कहना चाहिए कि हम कुछ भी कर सकते हैं। सभी ईश्वरीय शक्तियाँ हमारे अंदर हैं, बस उन्हें पहचानने की ज़रूरत है। तो हम उन्हें अ, उजागर करें, पहचानेंगे, तभी तो हम इस लाइफ में कामयाब होंगे। हिप्नोटिज़म, मेडिटेशन ये कोई डरने की चीज़ नहीं है, ये आपके एक्चुअल टैलेंट को उजागर करने की चीज़ है। बस इसको एक एक्सपर्ट के अंडर करें, इसको ध्यान से करें, तभी आप अपने लाइफ में गोल और अचीवमेंट को पा सकेंगे।
आ, एक रिक्वेस्ट भी है कि इसे कोई अपने आप ना ट्राई करे, उससे चोट लगने का भय है। तो जब आप डीप hypnotic स्टेट में अपनी बॉडी को देखिए, दो मिनट तीन मिनट में आपने प्रोग्राम करके बॉडी को steel जितना मजबूत कर दिया, तो आपकी अंतर आत्मा में उतनी शक्ति है कि आपकी बॉडी को steel जितना स्ट्रॉन्ग कर दे। जैसे पत्थर तोड़ते हैं जूडो कराटे वाले लोग, अब उनमें फिजिकल लेवल पे वो ताकत नहीं होती, माइंड लेवल पे ये ताकत जनरेट की जाती है। तो माइंड में जब ताकत होगी तो आप उस पत्थर को चीरते हुए निकल जाएंगे। इसी तरह की बहुत सी क्रिया हैं, ये सिर्फ एक दिखाने के लिए है।
जगमोहन जी जैसे बताया ना दो तीन मिनट में ये कर दिया, तो जो किरण जी को किया तो इसमें आप किसकी पावर ज़्यादा लग रही, मतलब आप इसको कर पा रहे हैं या किरण जी में भी ऐसी शक्तियाँ आ गई हैं कि वो अपने आप को इस पोजीशन पे ला पाई हैं?
ये देखिए, इसमें शक्तियां उस क्लाइंट की, जिस पर्सन पे किया जा रहा है, ये सारी की सारी शक्तियां उसी की हैं।
अच्छा,
हम सिर्फ उसको उनकी शक्तियों से ज्ञान करवा रहे हैं, मिलवा रहे हैं, उनकी अंतरात्मा को जागृत कर रहे हैं।
मतलब एक जो नॉर्मल इंसान हो, नॉर्मल इंसान इन द सेंस कि जिसने ना सीखा हुआ हो, उसे भी आप इस तरह से कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल, देखिए जो भी पर्सन बिना थोड़ा सा हमें उनका सहयोग चाहिए होता है कि वो भरोसा करे। बस एक ही शब्द कहेंगे कि अंतरात्मा को जागृत करना है ना, आपको भरोसा करना सीखना है। ईश्वर है, आपको भरोसा करना है। आपके अंदर वो दिव्य शक्तियां हैं, आपको भरोसा करना है। जैसे जैसे आपका भरोसा बढ़ता जाएगा, आपकी अंतरात्मा और ज़्यादा आपका साथ देगी और आप उसका पूरा का पूरा इस्तेमाल कर पाएंगे।
बहुत बढ़िया, ये तो मतलब एक चमत्कारी चीज़ थी कि आप किसी को इस तरह से लिटा के और उस पर कोई बंदा बैठा दें, अपने आप में अद्भुत जिसको कह सकते हैं, अद्भुत था। अच्छा जगमोहन जी, एक आप प्रोग्राम के शुरुआत में आपने कहा था कि आप इस प्रोग्राम में कोई उद्घोषणा करने वाले हैं, वो क्या उद्घोषणा है, आप हमारे दर्शकों को बताएं प्लीज़।
इसमें सिर्फ हम यही कहना चाहते हैं भाइयों कि हम लोग को आप लोगों का बहुत प्रेम मिला है, बहुत आदर मिला है। जो लोग ठीक हुए हैं, जिन लोगों ने सीखा है, उन सबका बहुत प्रेम और आशीर्वाद हम लोगों के साथ है आज। और हम ये चाहते हैं कि पूरे हिंदुस्तान में हमें उन अग्रणी लोगों की ज़रूरत है जो लक्ष्य जी की तरह, जैसे लक्ष्य जी एक बहुत होनहार स्टूडेंट है और पूरा का पूरा साथ सहयोग समय से, मन से, हर तरह से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उसी तरह जो लोग हिंदुस्तान के अलग-अलग शहरों से, अलग-अलग जगहों से हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, जो वहाँ पे वर्कशॉप्स रेगुलर बेसिस पे कंडक्ट कराना चाहते हैं, वहाँ पर उनको हर तरह का सहयोग हमारी इंस्टीट्यूशन द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो अपना और लोगों का सर्वोच्च भला कर सके।
दर्शकों, बहुत अच्छा है कि इन्होंने बीड़ा उठाया है, तो अगर इस तरह से आपको जुड़ना चाहते हैं तो कृपया संपर्क करें, मेल करें, फ़ोन द्वारा संपर्क करें और जुड़ें, ताकि हम लोग सब एका बना के रह सकें। जगमोहन जी स्टूडियो में आने के लिए और इतना सारा ज्ञान बांटने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।